अभी बनाएंगे हम अचारी आलू जिसके लिए ये तेज पत्ता साइपन को गरम करके हमें तेज पत्ता डाल लिया है और इस पे कश्मीरी लाल मिर्च ये डाल लेंगे कर दो कर लेंगे हनका सारोस्ट कर लेंगे मिर्च को और तेज बत्ता को कि रोस्ट हो चुका है मिर्च इस पे डालेंगे दो मेडियम चमच दनिया साबुत दनिया और एक मेडियम चमच जीरा साबुत जीरा एक मेडियम चमच और एक टी स्पून के आसपास तो यह भी डाल लेंगे और एक के उपर अब एक टी स्पून के आसपास यह जी दाना मृष्ट हो अधिन आस dobr ön और जाव कर राल को प्लेंशा ताक कि आए अधिनना प्लें देगा आथि आए रहा है चांब अधिनन मृष्ट हो चुका है को ठीज सुपी पर कफेता ह। जो बद्ट के लुबड़ दृब मिकसर में दरदरा पीस लेंगे और अब इसमें एक बड़ा चमस तेल डालेंगे साबुत मसाला पीसने के बाद अचारी आलू के लिए अब तेल गर्म करने के बाद इसमें डालेंगे 25 तीद चोटे वाले अलू वाल लिया था हमने लेगी पोटैटो अब इसको तो चेट तक आलू को तेल में फ्राइब कर लेंगे अलू को अब इसमें डालेंगे एक यह स्पीन नमक यह नमक इसके अंदर टाल लेंगे मक को मिक्स करने के बाद इसके ढालेंगे यह मसाला को हमने मिक्सर में पीस लिया था वह मसाला इसके अंदर मसाला जम पूली तरह पॉडर नहीं बनाना है जरदरा साहल कासा रखना है मसाले को मसाला इसके अंदर और इसको मिक्स कर लेंगे हालू के साथ इस तरह से मिक्स कर लेंगे मसाला रोस्ट था इसलिए ज्यादा प्राइड नहीं करेंगे इसको जिससे की रोस्टेड मसाला का टेस्ट आये और यह तयार है हमारा अचारी आलू यह बंद कर लेंगे प्राइड बंद कर लेंगे